असफल लोग तब रुखते हैं जब वो ठक जाते हैं जबकि सफल लोग तब रुखते हैं जब वो जीत जाते हैं नमस्कर साथियों मैं राजकुमार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपकी अपने परिवार PBR स्टडी में उमीद है कि आप सभी अच्छे कि अब होगे आपकी सहत बढ़ियां होगी लेकिन तकलीफ इस बात की है कि आपको मैंठ नहीं आती है तो बिल्कुल इस तकलीफ को मैं बिल्कुल अपनी तकलीफ मान रहा हूं और हमारी कोशिस ही नहीं भर्पूर रेजल्ट भी आप देख रहें कि अगर आपको नहीं आती आपने आपको मैत में कभी कमजोर नहीं समझना आज की इस पूरी क्लास में हम 11 प्रकार के बिभिन्य भाग के बारे में बात करेंगे इसी में आता है ठीक है मैं दो प्रकार का होता एक टर्मिनेटिंग नान रिपीटिंग… चैयो को पूरा इंट तक कं कॉछ्छे नहीं हो को ओके आगे बढ़ें चलो आजाओ फटाफट सबसे पहले टाइप वन की भाग क्या होगी कि चाहो तो आप हेडिंग लिख लो पहली प्रकार में क्या है वहने कई नोट करके रखा है जब एक बार में पूरा-पूरा भाग चला जाए और सेस्फल सुनने आए सुना आपने जब एक बार में पूरा-पूरा भाग चला जाए और सेस्फल सुनने आए चलिए जैसे एक्जामपल मान लेते हैं हमें बिल्कुल जीरो से सिखाना है तो आठ में अगर हम दो का भाग करेंगे तो क्या होगा दो चब का आठ ना तू फोर्जा एट इसमें पूरा-पूरा चला जा रहा एक बार में और रिमाइंडर जीरो आ रहा है है ना जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हिंदी में इंग्लिस में इसको डिवाईजर बोलते हैं क्या बोलते हैं डिवाईजर बोलते हैं जिसमें भाग जाता है मेरे भाई इसको भाज बोलते हैं इंग्ल इसको कौइशियंट बोलते हैं नीचे जो बच्छता इसको सेसफ़ल बोलते हैं in English में इसको रिमाइंडर बोलते ठीक है रिख लोगे न सभी dividend and कौइशियंट ओके चलो इसको नोट कर लिजिए फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी लीजिए मैं हट गया हूं सामने से जल्दी नोट करिए इसको फटा-फट अब इस तरह कि और भी धेरो एक्जामपल देखेंगे जिससे कि आपका बिल्कुल कांसेप्ट किलियर हो सके ठीक है जैसे 17 से हमें भाग करना है 85 में 17 से 85 में भाग कितनी बार जायेगा आप मुझे जल्दी से बता हो चलो कोशिस करो कितनी बार जायेगा एनिवन मैं बता देता हूँ चलो देखो देखो और समझो आईए कितनी बार जायेगा कि 17 का भाग मैंने पूछा कि भाइया 85 में कितनी बार जायेगा यह आपको टेबल आना चाहिए कि पता है सेबंटीं फाइब जा 85 होता है सत्रा पचे पचासी घटा होगे जीरो आएगा अपने मन में सोचो कि इसमें जो डिवीडियंट है वो कितना है कि डिवाजर कितना है कुछ समझ में आ रहा है यह फर्स टाइब का भाग है जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है और सेसफ़ल जीरो आता है रिमेंडर सुनने आता है इस तरह कि और भी बहुत सारे डिवी डिवाइजर हो सकते हैं मतलब यह देखो इनको करके बता मुझे कितनी बार कि यह फर्स टाइब हो गए ठीक है कि सिकन टाइब में हम लोग आगे बढ़ते हैं अभी हम आपको हर एक अलग अलग टाइब के भाग बता रहें जिने डिवीजन बोलते हैं मतलब इंगलिस में आपको अगर यह आ रहा है तब भी पूरा देखना है क्योंकि बीच में सेस्फल आता है मतलब भाग तो जाती है पूरा पूरा लेकिन रिमाइंडर बचता है जैसे इस नहीं का भाग करें me छुर्छ कचिन लगा के लिखा गया है और यह भाग दिया जा रहा है लॉंग डिवीजन मेथेड ठीक है तो इलेबन फाइब जा फिटी फाइब ग्यारा पचे पच बनना सब ट्रेक किया तो वन आ गया ठीक है यह वह भाग है जिसमें पूरा-पूरा भाग चला जाता है लेकिन फिर भी सेसपल बचता है आप इसे लिख सकते हैं दूसरे टाइप के प्रकार में आगे लिख लो जब एक बार संख्या में भाग चला जाए पूर्दा भाग चला मतलब पूर्दा नहीं लिखोगे भाग चला जाए लेकिन फिर भी सेसपल बचे ठीक है जैसे 14 का भाग आपको क करना है 74 में छलो बताओ लिखर फटा फटा इसमें कितना से फ्वल आएगा जो सी नंबर में बताओ अगर इसमें ऐसे भाग किया अज त दी नंबर बताओ अगर यसा सी में भाग किया हो नई से से अभी अभी मैं बता चुका हूँ कि इन सब का मतलब यही है सबी कर लेंगे ना बहुत आफान है थार्ड टाइप अभी आपको इजी बताऊंगा क्योंकि आपका इसमें दिल लगना चाहिए थोड़ा थोड़ा प्यार होना चाहिए ना इससे नहीं तो ऐसे मज़ा नहीं आए ठीक है चलिए लिखते हैं कोई डाउट किसी को तो बता देना मुझे टेंसर मत लेना ठीक है समस्च चल रहा ना इक दम है ओके चल भाई एट टूजा शिक्स्टीन वन यह घटाने पर आया उपर से 6 उतान लिया फिर एट टूजा शिक्स्टीन जीरो ऐसे इस पर भाग पूरा पूरा चला गया ना इस तरह से अगर 612 में 18 का भाग करेंगे तब भी ऐसे होगा समझते चलना अठारा का भाग 61 में पढ़ना है कितना बार जाएगा तीन बार जाएगा पहले अठार्टीन आई चाववन देखो यह नंबर ऊपर भी लिख सकते हैं यहां भी लिख सकते हैं यहां जगा कम है इस लिए उपर लिखा था इसको घटाओगे एक मसे तो गटेगा नहीं इधर से उधार जाएगा ग्यारा में से चार गया साथ वैसे भी आप जानते हो फिप्टी फॉर में सेबनेट करते हैं 61 होता है उपर से टू उताल लीजिए और अठारा चूग 72 होता है सब अब इधर समझिए नाइन से 288 को भाग करके मुझे बताओ चलो 288 को भाग करो नाइन से कितना भागफल आएगा बताओ क्वाशियंट कितना आएगा जल्दी करके बताओ सबी कर लोगे ना पका एकदम इवांदारी से अगर आप इसे यूटूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं अपलीकेशन में देख रहे हैं तो आप नोट्स बनाएं और उसे हमें सेंड करें ठीक है चलिए इस पसली मैं ही चेक करता करना है 534 को कि इसको करके मुझे आपको भागफल बताना है ठीक है बताना कि साथी मेरे अब हम देखने चल रहे हैं चौथे प्रकार का भाग पहला प्रकार आपने देखा जिसमें पूरा-पूरा भाग चला जाता है और एक ही बार में जीरो सेस्फल आ जाता है दूसरा प प्रकार आपने देखा जिसमें एक से अधिक बार भाग जाता है लेकिन फिर भी सेस्फल नहीं आता है चौथा प्रकार आप देखेंगे जिसमें दो बार भी भाग जाएगा फिर भी सेस्फल आएगा बहुत ही छोटी-छोटी में बाते इसलिए बता रहा हूं कि जिससे आ आप में से कोई भी इसका सेस्फल बताएगा क्या एक अच्छी बात है यह कल्कुलेटर में नहीं होगा उतना असानी से चलो मैं बताता हूं डॉन्ट वरी कि आओ देखो चलो भाई आजाओ देखो देखो 12 का भाग करना है किसमें 745 में ओके कितनी बार जाएगा देखो 12 चंग 72 छे बार जाएगा घटाओ के कितना आएगा दो पका उपर से 5 उताल लो अब 12 दूना 24 सब्ट्रे करोगे वन आएगा यानि भागफल भी आ गया और सेज़फल भी आ गया किसी को कोई डाउट नहीं इस तरीके का अगर 16 से 8 साथ 9 में भाग करो चल भाईया इसको करके मुझे आप लोग भागफल बता सकते हो देखो आसान है आसान है बहुत आसान है देखो कैसे बता रहा हूं समझो प्रिष्टर मुझे लग रहा कुछ लैक कर रहा था थोड़ा बहुत आईए देखते हैं एटीन ने नहीं 16 सोला का भाग 87 में करना पहाड़ा आपको नहीं आता तो आप मुझे संपर करना पहाड़ा की में ट्रिक बता दूंगा ठीक है पहाड़ा जितना जैदा प्रेक्ट सेबन ठीक है उपर से क्या करोगे आप यहाँ पर नाइन उताल लो नाइन उताल लोगे आप कितनी बार जाएगा उड़ा कर लो सिंपल सा बात है सोला पंचे असी तो जाएगा नहीं अब सोला चुका चौशाठ घटा ओगे इसमें से तो पांच आएगा इसमें से घटेग तो एक आएगा यानि यहाँ पर क्या हुआ पंद्रा से स्फल आ गया क्यों कोई डाउट किसी को नहीं लिख लो जल्दी से यह आपका हो गया चवते परकार का भाग इसमें कुछ हो मर्क लेलो जैसे 13 का 404 में भाग करना और फिर मुझे बताना ठीक है दन और आगे अगला एक और लेलो पंद्रा का 946 में करना ठीक है पंद्रा का भाग करना 946 में चलो जल्दी लिखो इसे फटाफट यह हो गया आपका चार परकार के भाग अभी बहुत कुछ चीखने को मिलने वाला है जाना नहीं कहीं बने रहना अमारे साथ अगला पाचवा परकार देखिएगा जब कोई संख्या लाष्ट में बच जाए और उसमें भाग न जाए ऐसी अवस्था में क्या करते हैं ध्यान दिजिएगा इसमें लाष्ट में कोई नंबर बचेगा लेकिन उसके आगे फिर भाग नहीं जाएगा और फिर उपर कोई स मीं तो आपका टेबल आएगा सेवन्टीन का कित्नी बार ऐसेवन्टीन ध्रीजाद यह सत्रा तींडल तीन बार जाएगा तो इसको आप घतयाएं गितनर रहेड़ा जायेगे क्यों फिप्टी द०ू से फिप्टी-ंवन सट्रेग ऊंएगा ऊपर क्या बच ना है ऐब दी उतारने के बाद भी इतना बड़ा नहीं हुआ कि इसमें भाग जाए क्योंकि 17 और बड़ा है तो आप क्या करेंगे पहले तो यह नियम होता है कि सेस्फल जो आया है उसमें अगर भाग नहीं जा रहा है उपर कोई नंबर बचा है तो उसको नीचे उतार लेते हैं लेकिन हमेशा भाग जाता है जीरो सबका साथ ही है तो वन बार ले जाएंगे ज्यादा हो जाएगा जीरो बार जाएगा तो यहां पर जीरो आएगा इसको घटाओगे फिर से 15 आ जाएगा वह अलग बात है लेकिन हमारे पास कहने का सबूत रहेगा कहा मैंने कोशिस किया था अग भाज यानि डिवीडियंट इक्वल डिवाईजर इन्टू कोशियंट भाज गुड़े भागफल इंगलिस मुझे बहुत अच्छे पने आता लेकिन फिर भी आपको सिखाने लायक आता है अगर हम इस भाग को ट्राइग करें रखके भाज क्या है आप बताओ कमेंट करके डिवीडियंट क्या है 525 डिवाईजर कितना है 17 कोशियंट 30 प्लस रिमाइंडर 15 इनको अगर आप देखो मगर प्यार फे तो तरह तियां इक क्यामन अगर गलत हो जाएगा तो बता देना बिलकुल इनका गुड़ा करो के 510 आएगा 15 जोड़ दो तो भहिया 510 पंदरा कित 25 हो जायागा ना यानि दोनों पक्ष बराबर हो जायागा इसका मतलब यह भाग सही है लेकिन एक मिनट के लिए आप सोचिए अगर इसको हम वहीं छोड़ दिये होते तीन बार भाग ले जाके फिर यहां 15 सेसफल बच गया था इसको बहले स्क्रिंसाट ले लिजिए मैं व पर वन बचा था ना भाईया वन बचा था फिर फाइप मैंने उताल लिया था यह 15 से अब इसमें 17 भाग जाई नहीं रहा था यहीं छोड़ देते तो यह गलत यह गलत क्यों था यह गलत इस लिए था कि अगर इस पर हम तीन रखते तो सत्रातियां 51 हो जाता तीस तो रखत पर नहीं आते मतलब यह भाग के इस कांसेप्ट के अकारडिंग गलत था समझ गए ना चलिए अगला नेक्स्ट कुश्चन इस तरीके से आप भाग करिए 491 में 12 से 12 का भाग करिए 491 फट से करके मुझे बताईए कितना भाग फलाएगा बहुत जल्दी कोई भी भाग सही है या नहीं सही है इसके लिए जो अभी तरीका में दिया था न नीचे यह उसको करके बेरिफाई कर सकते हैं बहुत जल्दी जल्दी करिए डिजिटल बौर्ट बहुत जल्दी आने वाला है फिर यह क्लास आपकी उस पर अपडेट कर दी जाएंगी डिजिटली वाले में हमारी कोशिस है दिनों दिन की आपको बहतर सुब्धा मिल पाए साथिो मिल कर टेबल सबको आता है नहीं आता तो tbla लियाद कर ली जीए टेबल याद करना बहुत ही जरूरी है बाराट चोक र तालिस चार बार जायंगे ना स्यायनीता, क्योंकि हमारा एक जो सिस्टम कहता भाग करने का व्वो ओपर जो नंबर बगल नब लेकिन फिर भी भाग नहीं जा रहा है तो मैंने अभी अभी बताया था अगर उपर से आप कोई गिंती उतारे हैं तो आपको भाग ले जाना ही पड़ेगा जैसे जिंदगी में जब तक साधी नहीं कियो ठीक है रह लो अच्छा है लेकिन साधी कर लिए तो तुमको निभान उनकल पड़ेगा पतलब उनके लिए जहलना पड़ेगा तो वैसे क्या उतार लेने का मतलब मान लोगे वसाधी करें लियो तो इनको भाग अब लेगी जाना है वरे जाएगा जादा हो जाएगा टोल अंजर जादा नहीं यह आई साथा नहीं हो सकता बेट बापसे बढ़ ले जाओगे आप कितनी बार जीरो बार तो जीरो बार ले जाओगे यहाँ जीरो आएगा चाहे एक जीरो लिखो चाहे दो लाइस्ट में फिर वही आएगा घट करके जितना वहाँ पर लिखा था लेकिन यह हो जागा अंसर समझ मैं आया एक और लिखिए 14 का 993 से 993 में 14 से बात वही हुई इनको करके मुझे भागफल बताना ठीक है सेबन सेबन एट में 19 से चलो फट से करो और फिर मुझे बताओ बिल्कुल भी टेंसा नहीं लेना मेरे साथियों अगर आपने पी वियर स्टडी को चुना है न तो हमारी कोशी से मैथ में आपको माश्टर बनाने की बस थोड़ी बैस्तता है इस वजह से कलासे अपडेट न हमारी सकल न होता है संगर्ष की दिन के वीडियो है उनको देख करके भी आपको मोटीवेशन मिलना चाहिए कम से कम जो पूराने वीडियो देख रहे हैं पहले वाले इनको कर लिजिएगा दोनों को नेक्स्ट छाठमा टाइप देखिए उसके पहले आपको बता दें अगर आप किसी इंसान को सफल देख रहे हैं या किसी भी छेतर में कुछ बड़ा देख रहे हैं तो वो उसकी एक दिन की मेहनत नहीं है परदे की पीछे उसने बहुत मेहनत किया बहुत धूल फांका है तब जा करके वह आपके सामने ऐसे आया है लोगों को लगता है कि यह तो च अब आता है आई यह चाटमा टाइप देखिए जब भाग तीन से ज्यादा इस्टेप में जाए और सेसफल सुनने आ जाए अब तक आपने देखा दो बार में गया भाग तीन बार में गया ऐसे कुछ देखा था लेकिन सेसफल सुने नहीं आ रहा था ना अलग-अलग परक इसको अलग-अलग चीजें सिखाने की कोशिस कर रहे है कि इसमें सेसफल जीरो आ जाएगा इतना लंबा जाने की बाद भी देखिए कैसे कि सेबन का सबको टेबल आता है 68 में काउंट करना है 58 में तो सेबन नाइञजा गींग अ शिक्स्तृ ठी और सेबन टे राक मतलब 17 7 retreat मतलब सत्तर तो सेबनयोंटी जयादा आउजाएगा ना इसे बन नाचनिजा 60 थो फिफिर इसको घटाएंगे इसमें से कितना आएगा पांच देखो लिखना भी नहीं इसको पॉलियो मर दिया हुई सही जाने तो अब क्या होगा साथ का भाग इसमें जायेगा नहीं उपर पडोसी है इनको भी लेल उनके फात्में आप कितनी बार जाएगा सेवन एट चा साथ अठे चापन ज्यादा हो जाएगा तो साथ बर जाएगा सेवन सेवन जा फोटी नाइन गटा लो भाईया वैसे भी जानते हो तुम उन चास में छे जोड़ों के पच्पन आएगा तो छे लिख तो बाकी कुछ मत लिखो ठीक है आधा काले से लिख लो चल यहाँ पंच को मैंने यहां लिखा था तनो बचा नो को यहाँ ला के लिख लो सकते नीछे यह तक भी यह的 हैं कि आतों अब ऊपर क्या बचा है किrig और बचाऊ उपर तेन बचान तो साथ नवा truth फिर फिर नो बाइंडा बचा देख विस तरीके से भाग यह गया तो 3 यानि कोशिज तो इन्होंने बहुत किया उटक पटक की लेकिन लाश्ट में सब सांध ठंडा लिख लिजिए हम आपको सिखा रहे हैं भाग अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग के संपर्ख में रह करके सिखना चाहते हैं तो पीवियार स्टडी अप्लिकेशन में सब्सक्राइब्स लिजिए आए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चलिए इसमें और ले लिजिए एक आठात्र पंचानवे अठासी चल भाग करो इनको फट से करके मुझे भाग फल बताओ कर लोगे सभी इमानदारी से बताना देखो यार कोसिस करना चाहिए बस जिन्दगी में क्या होगा यह नहीं पता है ठीक है क्या सोचें जिन्दगी में क्या होगा क्या सोचें जिन्दगी में क्या होगा कुछ सफलना हुए तो क्या हुआ ताजुरूबा तो नया होगा ऐसे तो कुछ है ना चलो ट्राइब करो आईए देखिए बारा का भाग इसमें जाएगा इसको मिटा है कितनी बार जाएगा छे बार जाएगा बारा छंग बाहत्तर क्यों तो इसमें से घटाओ कितना आएगा च्छे अब देखना समझते जाना आगे फटाफट साथ बार जाता तो साथ दूना चौदा स्वाथ एक कम साथ एक आठ चौरासी हो जाता जाता अब उपर से नाइन उतालो कितनी बार जाएगा 69 में 12 का टेबल कितनी बार जाएगा आए ट्वेल यानी बार पंचे साथ बार च्छंग बहात्तर पांच बार जाएगा ना करके देखो भाई पांचे बार जाएगा तो बार पंचे साथ गटाओ गे नौ आएगा उपर देखो और कुछ बचा है 78 तक हो गया यह 9 यहां पर उतार लिया था अब यह 5 यहां उतार लो कितनी बार जाएगा कितनी बार जाएगा हो बारा सत्य चौरासी बारा अट्फे चानवे जादा हो जाएगा सेबन टाइम जाएगा बारा सत्य चौरासी है ना यह 15 पंदरा मैंसे चार गया कितना हैगा है पंदरा कहें करोगे वैसे सीधा तो घट रहा है देखो समझते चलो भाईया नो यहां पर उतारा था बचा हुआ पांच यहां पर उतारा था अए चाच्चा अब यह ने रहू घे रहू बैठे यहां दूजने इनको भी उतारना पड़ेगा कहें कहें ट्वेल का भाग अब इसमें नहीं जाएगा क्योंकि छोटा हो गया तो उपर से सपोर्ट लेंगे यहां से अब चला जाएगा ना बारा दहम्मा 120 ज्यादा हो जाएगा तो नाइन बार जाएगा वन जीरो एट एक सो अठारा है तो दस आएगा क्यों सही जा रहा है ना बारा नवहीं एक सो आठ नो दून आठारा हां फिल एक कम नो एक दस अ अभी देखो एक आठ तो यहां पर उतार लिया था उपर से एक आठ अभी बच्चा था इसको भी लिख लो तो फिर नव बार जाएगा बस हो गया अंसर नीचे लिख दो एक सो आठ समझ में आ रहा सभी को ना कोई डाउट नहीं भागफल कितना आया 65799 यानि 75799 चलो जल इनको आप छे से भाग करके मुझे भागफल बताओगे जल्दी करो एक और भी लिख लीजी आप लोग फट से लिखो 78, 50, 16 इनको भी भाग करो फटा फटा मुझे भागफल बताओ चलो बहुत जल्दी फास्ट उमीद है कि आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं और देख भी पा रहे हैं और समझ भी पा रहे हैं कुछ लोग तो नहीं समझ पा रहे होंगी क्योंकि अच्छी किताबें और अच् आती है समझने में है न चलिए तो मेहनत करिएगा कोशिस करिएगा अगर कुछ अच्छा मिलता लाइफ में उसे समझने की कि सत्वा टाइब देखिए इस तरीके से बस देखते जाईए बहुत कुछ दिखाएंगे आपको चल भईया सत्वा देखो सत्वा टाइब में कहा है सत्वा टाइब कहा गा हो दसमलो वाली भाग यह दसमलो वाली भाग चाहे तो लिख लो डेसिमल वाली भाग जैसे दो का भाग करना है अगर किसमें ग्यारा में कितना आएगा complete इसमें एक condition है कि आपको सेस्फल बचाना ह लेकिन आपको बचने नहीं देना है कि सत्वा आप चाहे तो हेडिंग लिख लिजिए उपर दसमलो वाली भाग कि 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 इसमें पर जाएगा पहले पांच बार जाएगा ना दो पंचे दस घटाने पर एक आया लेकिन हमें सेस्फल नहीं बचाना है सेस्फल खतम कर देना है तो क्या करेंगे ले जालो जब आगे देखो ट्राइग करके देखो उपर दसमलो बढ़ा के यहाँ जीरो उतार लेंगे और फिर पांच बार जाएगा दस इस तरह से जीरो सेस्फल आगे आईसे अगर हम आपको और भी दें तो कर लोगे ना सभी हजम हो जाएगा ना चलो चार से भाग करो एक आईस में आईसे करते हैं इसको यकाईस में डिवाइड बाई चार चलो भया आईसे लिखते हैं इसे बस चार पंचे बीस गटाओ एक आएगा उपर दसमलो बढ़ाओ यहाँ जीरो चार दूना आठ कर लो कर लो कोई दिक्कत नहीं है गटाओ गे दो आएगा जीरो उतार लो चार प बस हो गया डन इस तरह से एक और लिखिये किसी को कोई डाउट कोई तकलीफ कोई कंफूजन तो बता दो भाईया कंफूजन नहीं कंफूजन बोलते हैं वो वो थोड़ा थोड़ा लुड़ा जाता है कभी कभी चलो एक और 12 का 54 में अब इसको आप लोग करके मुझे बताना क्योंकि मेरा मन नहीं इसके आगे कि मैं इसको करूं और जिस चीज का मन नहों उसे करना नहीं चाहिए लिखिए 5 3 449 इनको भी कर लेना आप लोग तिरपन तिरालिस चौरान नवे इनको सबको करना आपको ठीक है डन ये था सातमा परकार का भाग जल्दी करें अब हम आप दिखाएंगे आठवा परकार की भाग एट नमबर टाइप चलिए आठवा नमबर के लिए रेडी स्क्रीन साट ले लिया करिए या वीडियो को पुछ करके लिखा करिए कोई परकार की तकलीफ है तो नमबर उपर दिया गया उस पर मैसेज करिए जो बच्चे सब्सक्रेप्शन लिए उनको इसपेसली एक नमबर दिया होगा नाइन फोर से उस पर मैसेज करेंगे तो उनको फास्ट रिपलाई मिलेगा ठीक है अठवा टाइप अगर आप इसे यूटूब या डेमो की रूप में देख पा रहे हैं यूटूब या फेस्बुक कहीं भी तो पी वी आरे स्टडी आप डाउनलोड करके आप कम्प्लीट कोर्स अच्छे से धंक से पढ़ सकते हैं यह अप्लीकेशन का नाम है पी वी आरे स्टडी ओके भाईया यह है बड़ी बड़ी भाग बड़ी बड़ी भाग मतलब ऐसा जिसका कोई अंतना हो बरका बरका भाग बरका बरका मतलब समझ रहे हो इसके बारे में मैं बहुत बिस्तार से बाद में बताऊंगा पहले आप देख तो लोगे का सकल सूरत इनकी कैसे है इधरा से शुरू करेंगे जिससे खतम हो जाओ उधर तक जैसे 17 का भाग करना है 105 में तो इनका ना आधी है ना अंत है ये कुदा अनंत है तो पहले कितनी बार जाएगा 176 का 102 गटा लो भाईया 3 आएगा उपर दसमलो बढ़ाओ सिलसिला शुरू यहाँ पर 0 उतारा 17 एकम 17 गटाओ इसमें 13 आएगा कोई डाउट हो गत बताये जाना एक बार दसमलो बढ़ाया बार बार 0 उतार सकते हो 177 119 गटाओ के 11 आएगा क्यों एक बार दसमलो बढ़ा के रजिस्टर कर आएगा 0 उतार लो बार बार 176 एक सो दूई कितना आए आठाया अब कोई डाउट इसमें कोई तकलीफ नहीं ना चलो अब क्या करेंगे फिर फेजीर उतार लो दसमलो बढ़ाया वाल रेडी तो 177 119 साथ बार तो जायेगा नहीं पांच बार भी नहीं जायेगा चार बार जायेगा पांच बार काहें नहीं जायेगा क्योंकि 85 हो जायेगा तो चार बार जायेगा दसमें से 8 गया 200 इसमें से उधार गया 77 में से च्छा गया ए ठीक है घेवर इतार लो है कि फिर साथ बार जाएगा कि गटाने पर एक आयगा कि है न कि अब क्या करें गभईया यह बाब बब क्या करेंगे हो अब हमें नहींद से ऋ 되면 फिर भाग में जाएगा अब गजब rodzails बताई एक 0 उतार फिरो नहीं जा रहा है फिर 1-0 और उतारेंगे लेकिन यहां पर लिमिट पार हो रही अब यहां दिखलात को अर está sub の एक शोटा-टाया कोई एक साथ में तो हम 1-0 सोभी देंगे जैसे आपने देखा नहीं है आज कर रहे हमारे डेश में इंस अच्छा ज्याम के लीए घुषकौरी वाल का घूस खोड़ी वाल ना उपर साहब को भी खिलाता है ऐसे अंकेले नहीं खाता है जैसे समझो यह लिया तो अकेले नहीं खाएगा इसको भी देगा तब ही हजम होने वाला है बात वरावर चलो समझ रहना चोटी बात समझ लीजिए जैसे अगर गाउं में कलोनी आई है गराम परधान खा रहे हैं सणक का पईसा आया खा रहे हैं तो बीडियो को भी खिलाते हैं ब्लाग डेबलोप्मेंट अफीस रही से कुछ होता है ना उसके उपर डियम ताब चलता है चलो मैं किसी का इघर ना नहीं ले रहा हो इसमें गरियान मत क्त रहों जायए चालो कितनी बार जायेगा ऑब यहां समझ गेजिवर बढ़ा है यहां बार उटालियां काम खतम हो गया करना जिख हों यहां लिख लो यहां लिखो बंद्रा, इहां लिखो समझते चलना यहां के बाद भाग यहां आगई ट्रांसपर हो गई अब 15 आया 15 में भाग जाएगा नहीं फिर क्या करेंगे जिरू तालो कि 17 का भाग डेर सो में कितनी बार जाएगा गटाओ चौदा आएगा हाँ ठीक है फिर अब चौदा में तो भाग सत्राक जाएगा नहीं फिर जीर उतालो अब कहोगे कब तक जाएगा जब तक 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 करो ना यह वहीँ भाग है जब तक मतलब आनति मीचा तक करो यह कटने वाली आएग्व मुझे नहीं पता कपकटेगी तुम झांभी करोगे आने वाली पीडिय,"एम तुम्हाएं लड़के बच्चे करेंगे लड़के बच्चों के बच्चे भी करेंगे तब तुम क्या डंजा ओ और क्या आपा के ओपर जट फट बाबाव यह आपके क्या हो जाएंगे नाती जा नाती हैं और वह साप भाग करेंगे ऑल्डे लोल्त इम्हा नहीं क्या बोलते प। कि यह रिपीट भी नहीं वड़ा कुछ इसमें इंग्लिस भासा में इनको बोलते हैं नान टर्मनेटिंग नान रिक्वाइरिंग या नान रिपीटिंग ठीक है अनावसानी अनावर्ती अफांत दसामलों परसार इनके यह सारे एडवांस नाम है जो आपके काम का है चलिए एकात बार और कर लेते हैं थोड़े और इच्छा पूरी कर लें तो फत्रह ठेक 136 घटाओ कितना आएगा चार फिर जिरू उतालो फिर 40 आ गया देखो 100 के उपर गया था फिर छोटा आ ग हो गया आप लोगों को सवाल होगा फिर गुरुजी अगर कहीं इसे आ गया करने को तो कहा करेंगे अगर कहीं ऐसे आगया कहीं आंसर पूछा गया ना तो यह शिक्स पॉइंट वण से बनाया ना इसके बास सिक्स है ना सार्थक अंग और कोटिमान में पढ़ा होगा वन से बन आप मैक्सिमम तीन अंक तक लिखा जाता है तो इसको सिक्स इतने छोड़ देंगे बस यहां पे थोड़ा और काम की चीज़ बता दें अगर कहीं आपको कंफामान सा लिखना है सिर्फ एक अंक में लिखना है मानलो जैसे 6.1 6.2 ऐसे ही बताना है उससे जाधा नहीं बत जाधा तक है जीरो सो चार तक है तो हम उस गिंती को ऐसे सेम टूर में लख लेते हैं उसमें कुछ बढ़ाते नहीं है जैसे को मैंने 6.1 और दिया अगर यह साथ नहीं होता तीन होता तो इसको 6.1 ही लिखते है लेकिन अगर यह 5 से लेकर के 9 तक है 5-9 तक है तो इसकी जो गिंती है जैसे 1 था ना ये इसके बाद में जो है अगर वो 5-9 के बीच का है तो इसमें एक बढ़ा देते हैं जैसे इसमें बढ़ा दिया ठीक इसको ऐसे समझ लो आपके अगर ये ऐसे होता 1, 3 और ये 6 इसको हम फाइनल में लिखते हैं तो 6.1 ही लिखते हैं 2 नहीं करते हैं क्यों क्योंकि 1 के बाद का जुगिंती हो 3 है 3 जो है 0 से लेके 4 के बीच में आ रहा है ये काम की बात थी ठीक है लिख लो भाई लिख लो लिख लो आगे बढ़े जल्दी करो हो गया डन कोई कंफूजन नहीं किसी को चलो भाई या आगे बढ़ते हैं हम लोग देखे लाइफ में अगर कोई समस्या है तो उसे जरूर सेर करो किसी ना किसी से कभी कभी हम ना उसका समधान होने कि बावजूद भी नहीं सेर करते किसी से हल नहीं हो पाता जेलते रहते हैं जो टेकनिकल चीजें होती है आपकी क्लास रिकार्ड करने में अगर आप जूड़े हैं कहीं इससे तो आपको पता होगा जबने मैक बुक लिया नया तो उसमें बिंडो में तो जाता था इसमें बड़ा जोला होता था यह इतना महेंगा लेने के बाद भी लाइक करता था और सिस्टम सेटिंग नहीं हो पाती थी मैं तो हमारे सब भाको कुष अलग लगत लेकिन कभी मैं सोचा नहीं को न से पूँच लू अभी फोन किया और यार यह तो अपकी प्रॉब्लम क्या है हमारी कुछ अलग थी मतलब मैं उसकी प्रॉब्लम पहले मेरी दोनों की बढ़ाबर लेकिन वही मैं अगर कुछी दिन पहले अपनी समस्य होता तो होग गया और आपको क्लास और बहतर आप चलिए आगला देखिए सट शेसो सब्तान्दवे इन में भाग करना है भाग करके मुझे भागफल बताना चार पांच अंक में साथ अंक में जितने में कर पाओ अगला लिखो 180, 99, 99, 841 इनको करना दस हमलों के बाद साथ अंक तक सभी को साथ अंक तक कर ले ना चार सो साट साथ सो बाननेवे इनको सबको करना है ठीक है यह लॉंग डिवीजन है बड़ी-बड़ी भागे हैं जिनका कोई आदियंत नहीं होता है चलिए आगे बढ़ें तो यह हो गया साथ ही मेरे आठ परकार की भाग अभी इसमें तीन चार परकार और भी देखना है नो नंबर में टर्मनेटिंग डेसिमल इक्सपेंसन देखेंगे अब मतलब है यही सब चीजें समझाया भी हूं लेकिन उसको थोड़ा अलग तरीके बत टर्मनेटिंग डेसिमल इक्सपेंसन ठीक है चलो नो नंबर लिखो क्या मैंने बोला टर्मनेटिंग डेसिमल इसमें क्या होता है कुछ इस्टेप बाद भागफल सुनने आ जाता है ठीक है इसको मैं आपको थोड़ा सा अगर कहो तो बिस्तार में बता दूं वैसे भाग वाला ही कांसेप्ट लेके चल रहे हैं तो जाने दीजिए नहीं समझी लीजिए ये भी इसी में काम का है जैसे अगर मान लेते हैं कि हमें भाग करना है ऐसे एकसो सत्तर में पचीश से ठीक है तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्स्पेंसन है या नहीं इसकी पहचान क्या होती भी से सुरूप से जानते हो देखो जो हर है न एक चीज़ समझो बहले इस चीज़ को अब ऐसे भी लिख सकते हैं ऐसे भी लिख सकते हैं इसमें कोई बुराई नहीं है और इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसमें भी कोई बुराई नहीं है इसका इसका और इसका मतलब एक है ठीक है तो मेरे भाई यहाँ पे यह समझो, कि इस 25 को हम क्या लिख सकते हैं, पता है आपको, इस 25 को हम लिख सकते हैं, मतलब 70 और 5 गुड़ा 5 लिख सकते हैं यानि मोटा मोटा कहने का यह मतलब है कि जब हर यानि जो नीचे वाली संख्या है उसका क्या गुड़न फल गुड़न फल तो कम सही रहेगा उसका गुड़न खंड फैक्टर उसका फैक्टर या तो दो आए सिर्फ और सिर्फ दो आए या पांच आए या दो और पांच दो न दिए इंद्द टर्मनेटिंग्थरी क। तो इस में क्या है तो इस क्या है तो यह क्या है टेर्मनेटिंग्यिक्सेमलीष सब्सक्रां यानि जब हम इसमें 35 क भाग करेंगे तो पूरा पूरा कट जाएगा 0शहेश्फ पर कुछ इस्टप के बाद आईए देखिए कैसे समझने की कोशिस करिएगा पूरा भरपूर समझ गया ना मेरी बात इसको कुछ और भी बातों से समझ लो पहले समझ लो फिर भाग करेंग बाद में जैसे एक दूसरा मैंने दिया ये मान लो इसको A मान लेता हूँ एक भी ले लो मान लो कि 135 में हमने भाग किया पचास ये भी क्या है टर्मनेटिंग है काहे को काहे को आप इसको ऐसा कर फकते हो पचास को हम लिख सकता हूँ 10 गुड़ा 5 हाँ और इसे और ज्यादा तोड़ें तो हम ऐसा लिख सकते हैं दस को हम लिख सकते हैं दो गुड़ा 5 और आल्रेड़ी एक 5 है यानि ये दो और 5 की रूप में आ रहा है बाकी कोई और फंख्या नहीं आ रही ना बीच में तो ये क्या है दस हम लो पर सार इसका टर्मनेटिंग है ना कोई डाउट इस तरीके से साथ ही मेरे और भी चीज़ें कर लोगे आप लोग जैसे माल लो 1857 नीचे एक हजार दे दिया ये भी क्या है टर्मनेटिंग है क्योंकि इसको हम कैफा लिख सकता हूँ 1857 बटा इसको 10 गुड़ा 10 गुड़ा 10 लिख सकता हूँ और 10 को दो गुड़े 5 लिख सकते हो इस तरीके से इसके सारे फैक्टर दो और 5 की रूप में आ जाएंगे ठीक है बात समझ में आ रही न तो ये सभी क्या हो जाएंगे टर्मनेटिंग डेसिमल एक्सपेंसन यानि सांत दसमलो परसार ठीक है कोई समस्या नहीं किसी को नहीं न चलो तो अब इसको भाग अगर आप करोगे न दे सारे भाग चले जाएंगे पूरा पूरा स्वेसफल जीरो आएगा करके देख लो चाहें चलो करके दिखाता हूं चलो लो समझो चलो पाचीज का भाग करो अचीज का भाग करो इसमें एक सो सत्तर में कर एक बार देखो करो पचीज चक का देर सो गटाओ के बीस आएगा न देखो भाई इसमें आप आप क्या करोगे आप उपर दसम्लों बढ़ाओ यहां पर जीरो उतारो पचीज अठ्थे दूइस तरह से आपका पूरा पूरा यह इसके पहले आपने देखा था दसम्लों बढ़ाने के बाद भी कोनो मतलब ने निकला न तो यह क्या टर्मिनेटिंग डेसमल इक्सपेंसन है इस तरीके से जैसे आप कोई भी और देख लीजिए माल लिजिए कि हमने कहा कि भाई चलो पांच का भाग करना है कुछ भी नंबर हो जैसे माल लो एक सो अठावन तीन दो यह भी पूरा पूरा चला जाएगा क्यों क्योंकि जिससे भाग कर रहे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ पांच है इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं पन फाइफ एट थ्री टू अपान फाइफ चूकि नीचे जो डेनोमेनेटर है वो सिर्फ और सिर्फ फाइफ है और अगर सिर्फ पाइफ है यह सिर्फ 2 है यह 2 और 5 में से दोनों है तो उसका पूरा-पूरा भाग चला जाता है terminating decimal expansion कहलाता है ठीक है चलो भाग कर लो इसमें उपर लिख देता हूँ 5 तियाई 15 घटाओगे 0 सेजफल उपर से 8 उतारो 5 एकम 5 घटाओगे 3 आएगा उपर से 2 उतारो 5 चंग 30 घटाओगे 2 आएगा है देखो यहाँ पर मैंने उपर से 8 उतारा था यहाँ पर मैंने क्या उतारा था 8 के बाद देखो भाई यहाँ पर 3 उतारना था ठीक है तेहां पर तीन आता उसमें क्या बुराई है अभी दो उतारना है अब पांच चंग तीस गटाओ गे दो आयगा ना उपर दस हम लो बढ़ा लो मेरे भाई यहां पर जीरो उतार लो पांच चोग बीस देखो फाइनल में जीरो ही मिलेगा आपको सेस्फल ठीक है कोई आउट नहीं होना चाहिए किसी को लिखो जल्दी डन आगे बढ़े चलिए इस तरीके से आप और भी बिभिन्य प्रकार के भाग कर सकते हैं हां पांच चोग बीस इतना ही था ना लिख लो जल्दी से भाईया चलो फास्ट करो आगे बढ़े कोई डाउट नहीं कोई परिसानी कोई तकलिफ नहीं न ठीक है अब क्या करना है अब क्या करना है खतम हो गया इस टाइप के बहुत सारे कुश्चन बनते हैं आप लोग कर लेंगे अगर चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है जैसे 200 का भाग 337 में करना है कुल मिला करके ये कहने का है कि नीचे जो नंबर है उसका अगर फैक्टर करने पर उसका अगर फैक्टर करने पर जो गुडन खंड है वो दो के रूप में आए या पांच के रूप में आए या सिर्फ दो और पांच दोनों के रूप में आए त्रब वो टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंशन है दसमलों बढ़ाने पर पूरा पूरा भाग चला जाएगा फिर जीरो से सफ़ला जाएगा ठीक है इनको क्या बोलते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन हिंदी में बोलते हैं अनावसानी अनावर्ति ऐसे type number 10 में type number 10 लिख लो non-terminating non-terminating and recurring recurring decimal expansion यहनि दस हमलो परफार इसमें एक के नंबर बार बार रिपीट होता है जैसे देखो 1 अपान 3 तो बीकान राइट एज 1 रेफियो 3 ओके साथी मेरे इसको आफे भी आप कर फक्ते हों ऊपर पहले जीरो बार भाग जाएगा यहां पर घटाओ गेवन आएगा दस हमलो बढ़ाओ जीरो उतारो थीरी बार जाएगा घटाओ गेवन आएगा एक बार दस हमलो बढ़ाओ फिर जीरो उतार लो फिर थीरी बार ऐसे देखो के फिर जीरो उतार लो फिर थीरी बार आएफे देखो इसमें कोई राव रंग नहीं आने वाला यह बार बार एफे जाता रहेगा इसका कभी आदि अंत नहीं है तो फाइनल में इसको क्या बोलते हैं 0.333 को उपर बार ऐसे एक पर अनन्त जहां पर कोई अन्त नहों ठीक है को कोई डाउट किसी को नो डाउट चल भाईया आगे नेक्स्ट अगला इसमें लिखिये नहीं देख पाए थे नहीं लिखे थे तो वीडियो पीछे करके देख लिजिएगा अगला जैसे तीन का भाग एक में करें हो गया अब बीस में तीन का भाग करके मुझे बताओ सभी चलो गेट फास्ट कि इंग्लिश में इसे बोलेंगे अफी नंबर पांच बटा नो चल भाईया यह बताओ यह कौन मुसीबत है नो का भाग पांच में करना है इसको ऐसे भी कर लोगे आप नो का भाग जाया कितनी बार जीरो बार पहले जाया जीरो गटाओ पांच आया गटाओगे 5 आयेगा जीरो उतारो नो पक पहले पैतालिस फिर गटाओगे फिर पांच आयेगा फिर ऐसे जायेगा यह कंठ ने वाला नहीं है अब यह पांच उपांच जायेगा बार बार चाहिए इतनी बा ले जाओ तुम ठीक है इस तरह कैसे आप लिख सकतों इसे जिरो पॉइंट फाइफ फाइफ डाट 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 ऐसे आनंद का चिंद बना दो नीचे लिख दो जिरो पॉइंट फाइफ के उपर बार ऐसे मतलब यह बार बार रिपीट है समझ में आया कोई डाउट नहीं नहीं ना चलो अगला इसी टाइप का और भी आप कर लो भाईया कूछ कुछ कूछ यानुक तो होगा नहीं के जारी का देख तो तब होता है अब वहीं कपिल सर्मा कमेडी देखोगे तब भी होगा अब आमको देखके किसी का होगा है ना चलिए तो थोड़ा-थोड़ा होता रहे आपको हमारी कोसिस है जिससे आप जागते रहो सोना नहीं है चलो अब बस खतम हो गया खतम हो गया अब जागे रहो सभीनहा एक बर बताओं कमेंट करके देख रहा हूं सबको देख रहा हूं जो मूह धुल के बैठा है जो वहीसे बैठा है बूरी हालत में उसको भी देख रहा हूं चलो कि इनको भी ऐसे आप कर लिजिए गा यदि यदि घ्राद होग ने कि पनी टाइप नमबर दस एक लाश्ट टाइप है मेरे भाईया मेरे बाबु आप इतना देर जब देखा ही लिए हो तो का है को फिर चलो लाश्ट टाइप है नान टर्मिनेटिंग नान रिक्वेरिंग इसमें रिपीट होगा था बार-बार इसमें ना एक तम हठी टाइप का जिद विए रिक्रिंग या रिपीटिंग मजब वेख एयह है है जैसे अगर आप देखो अंडर ऊ-पू अंडर ऊ-ठी इन है इनके मान जो है न ऐसे होते हैं यह आप एक आउर ले लो डू बटाग्यारा फाससरे बटाग्यारा ले लो है अघ्र बटाग्यारा यह जो एसी का त्रकार, जाओ पहले 0 ? दस हमलो मृटाओ run bَार जाएगा गटा लो आ आएगा 0 उताळो गारव का फिर्स गटाओ गे में 2 ाइगा 0 उतालो Blade ड्रक्र 1 सब्सक्राव कुण्षे ओध नव 2 उतालो उतालो का बार्फंड हमें यही बार बार जाएगा 1818 1818 18 18 वने दिमाग का दही बन जाए गाइगा जाएगा काम कभी कफने वाला नहीं तो क्या करोगे मतलब यार یकुछ टाइप क्या था नान रिकॉर इंग न क्योँ ये इसका एक्रांपल स्थाई नहीं है की ये इसमेंगा इक्रांपल ये नहीं है is नाई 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 यह इसका एक्जामपल नहीं है यह तो रिकॉरिंग वाला हो गया ना फिर रिकॉरिंग हो रहा है बार बार रिपीट होगा कि तॉरी कुछ इसमें बुरा नहीं हुआ इसको करने का कोई नुक्सान नहीं है लेकिन ये इसका एक्जाम्पल सई नहीं बैठ रहा है क्योंकि ये बार बार रिकॉरिंग हो रहा है रिपीट हो रहा इसमें क्यों लेकिन एक चीज और है यह इसके अंतरगत भी आ सकता है क्योंकि एक ही सेम नंबर रिकॉरिंग नहीं हो रहा है अलग-अलग बदल रहा है न फिर भी साही साहीक दम सटीक जो इस पर बैठता है वो यह है अंडरूट टू अंडरूट टू और अंडरूट तीन इनके मान कुछ आधायो जैसे लेलो 0.10 ऐद टेदर बीस पचास असी लेकिन इसको आ ऐसे नहीं पढ़तार पचास chcib80 लेकिन इसको अ आधा नहीं जाए ठीक है इसको ऐसे नहीं पढ़ते दर्साहम लों के बादार से 1.73 205 08075 डट डॉट यहां पर एक्कोश रिपीट नहीं संग अलग- ऐसे ही यह कैसे निकलता है भाग विधी से जिनको वर्गमूल नहीं आता है आप आगे देखना मैं वर्गमूल सिखाऊंगा भाग विधी वाला तो उसमें सब क्लियर हो जाएगा ठीक है क्या भाग विधी से वर्गमूल इस तरीके से इसको भी कर लो अगर आप इसे कुछ आयगा ना ऐसे कुछ आयगा यह सब भाग कि दस ग्यारा बारा प्रकार अगला इसमें कुछ पॉइंट है जैसे कि दसम्लों का भाग और जोड घटाना और गुड़ा यह सब डेस्मल वाले में होगा जिसमें दसम्लों से दसम्लों वाले संख्या में भाग होगा वहीं बैरियेबल यक्स और वाई का भाग जो है यह सब अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन वाले चैप्टर में होगा लेकिन इस वीडियो में आपको मैंने भाग करना बिल्कुल सिखा दिया सुरू से अंत तक इस तरीके से जो बड़ी बड़ी भाग होती हूं उनको भी ऐसे ही करते हैं सारा कंसेप्ट बदा दिया हूं बाकि इस पर और भी बहुत सारे कोईशन हो सकते हैं जिने आप खुद से करेंगे किसी को कोई डाउट है कोई तकलीफ है कोई दुख दर्द तो मुझे बताओ ने तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में तब तक के लिए बैस्तर हैं मस्तर हैं खुश रहें और अगले को भी खुश रखें बस इनी उमीदों के साथ बहुत बहुत दिल से धन्यवाद बहुत जल्दी आएंगे अगली क्लास के साथ अपडेट कर रहे हैं पूरा कोर्स कम्प्लीट कोर्स पीवियर स्टडी एप में अगर आपने इंडॉल नहीं किया है तो उपर नंबर दिया गया स्क्रिन पर संपर करिए जोईन जेड एल एम लिखे बेजिए